नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। दोस्तों, सूर्य हर महीने अपना राशि परिवर्तन करते हैं। इसे सूर्य की संक्रांति भी कहा जाता है। ग्रहों के राजा सूर्य 16 जुलाई को कर्क राशि में गोचर करने वाले हैं। ज्योतिष में सूर्य का चंद्रमा की राशि कर्क में प्रवेश करना कुछ मेष व सिंह राशि समेत कई राशियों के लिए शुभ माना जा रहा है। जिस दिन सूर्य कर्क राशि में प्रवेश करेंगे, उस दिन कर्क संक्रांति भी मनाई जाएगी। ज्योतिष के अनुसार सूर्य की कृपा से जातकों को धन, मान, सम्मान, तरक्की और सफलता प्राप्त होती है। अब जानते हैं कि 16 जुलाई को जो सूर्य का परिवर्तन होगा, किन राशियों के जीवन में वो सुधार लेकर आएगा। तो जानने के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और अगर चैनल पर नए हैं तो हमारी वीडियो को तो लाइक करें, साथ में ही चैनल को सब्सक्राइब भी करें। इस वीडियो को अपनी चंद्र राशि के अनुसार देखेंगे तो आपको अधिक लाभ मिलेगा। अब ज़्यादा देर ना करते हुए मेष राशि की बात कर लें तो सूर्य का गोचर आपकी राशि के चौथे भाव में होगा। ऐसे में सूर्य का गोचर आपकी प्रोफेशनल लाइफ या फिर करियर के लिए बहुत ही लाभकारी रहने वाला है। इस दौरान आपको नौकरी में काफ़ी संतुष्टि मिलने वाली है। आर्थिक स्थिति पहले से सुधरेगी और जीवन साथी का सहयोग भी अब आपको भरपूर मिलेगा। वृषभ राशि की बात कर लें तो वृषभ राशि के तीसरे भाव में सूर्य का गोचर होगा। Surya Gochar के प्रभाव से आपको करियर में कई उपलब्धि हासिल होंगी। इस अवधि में आप धन कमाने में सफल होंगे। धन का संचय करने में भी आप सक्षम होंगे। परिवार के साथ किसी यात्रा पर इस समय आप जा सकते हैं। बात मिथुन राशि की करें तो मिथुन राशि के लिए सूर्य का गोचर दूसरे भाव में होगा। Surya Gochar से आपके करियर में बड़ी उपलब्धि हासिल हो सकती है। आप अपने कार्यों में सफलता पाएंगे। व्यापारियों के लिए ये अवधि मुनाफे वाली रहने वाली है। अब बात अगर हम कर्क राशि की करें तो कर्क राशि में ही सूर्य का ये गोचर होने वाला है। तो जो कर्क राशि वाले हैं उनके लिए 15 जुलाई के बाद में अच्छा समय शुरू होगा। आपके आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होगी और व्यापार में मुनाफा और रिश्तों में मिठास आएगी।
आपकी आर्थिक तंगी से आपको छुटकारा मिलेगा, मानसिक स्थिति में सुधार आएगा, सेहत संबंधी समस्याएं दूर होंगी और आपके जो पुराने रोग हैं वो अब दूर होंगे। अब बात सिंह राशि की कर लें तो सिंह राशि वालों के लिए सूर्य राशि परिवर्तन शुभ रहने वाला है, बहुत शुभ रहने वाला है। आर्थिक मोर्चों पर आपको धन का लाभ होगा। इस दौरान आप जिस काम में हाथ डालेंगे आपको सफलता मिलेगी। करियर के मोर्चे पर भी आपके लिए ये अवधि लाभदायक रहने वाली है। तो दोस्तों, अब हम कन्या राशि की बात करें तो कन्या राशि वालों के लिए सूर्य का ये गोचर पॉजिटिव रहने वाला है। नौकरी पेशा लोगों के लिए ये स्थान परिवर्तन देने वाला है। गोचर काल में नौकरी की तलाश कर रहे लोगों को पॉजिटिव रिजल्ट मिलेगा। इस अवधि में वाद विवाद से बचने की आपको कोशिश करनी चाहिए। आपको वाद विवाद में नहीं फंसना चाहिए। इस राशि के जो व्यापारी हैं उनको इस समय लाभ मिलने की पूरी संभावना बन रही है। अब इस गोचर के प्रभाव से हम तुला राशि की बात कर लें तो कर्क संक्रांति के दिन से तुला राशि के जो जातक हैं करियर में आपको विशेष बदलाव देखने को मिलेंगे। इस राशि के जातकों को बड़ी कंपनी में जॉब के ऑफर मिलेंगे, साथ ही नौकरी में आपको तरक्की भी मिलेगी। बिजनेस से जुड़े हुए जो जातक हैं उन्हें आपको नए प्रोजेक्ट इस समय आपको मिलेंगे। अब वृश्चिक राशि की बात कर लें तो वृश्चिक राशि वालों के लिए सूर्य का राशि परिवर्तन पॉजिटिव परिणाम दिलाएगा। इस दौरान आपको नौकरी के नए अवसर मिलेंगे, आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होगा। सूर्य गोचर के प्रभाव से आपको खर्चों में कमी आएगी और धन संचय करने में इस समय आप सफल होंगे। धनु राशि की बात कर ले तो धनु राशि के जातकों को सूर्य देव की कृपा से नौकरी में तरक्की के साथ ही अच्छे जॉब ऑफर भी मिलेंगे। व्यापारियों को मन मुताबिक लाभ होने की संभावना है। सेहत आपकी अच्छी रहेगी, हालांकि माँ के स्वास्थ्य पर नज़र बनाकर रखें। जो छात्र विदेश में पढ़ाई करने के लिए दाखिला लेना चाहते हैं उनके लिए टाइम बहुत ही अनुकूल रहने वाला है। अब बात हम इस गोचर के प्रभाव से मकर राशि की कर लें तो जो मकर राशि के लोग हैं उनको सूर्य के राशि परिवर्तन से इंटरनेशनल लेवल पर आप अपनी पहचान बनाने की पूरी कोशिश करेंगे। आपका परिवार आपके समाज में अपनी अलग पहचान बनाएगा। जो ये मकर राशि के लोग हैं, उनको 26 अगस्त तक सूर्य गुरु के जो संबंध बनेगा, जिसका पॉजिटिव रिजल्ट आपको आगे के लिए बहुत बूस्टअप देने वाला है। आगे इसका परिणाम आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। इसके अलावा सूर्य का परिवर्तन आपके सप्तम भाव में सूर्य विराजित रहेंगे, जिससे कि आपको आपके उतार चढ़ाव के बावजूद काम में आपका उत्साह बना रहेगा। अब इस परिवर्तन से कुंभ राशि का अगर बात कर लें तो सूर्य का ये राशि परिवर्तन कुंभ राशि वालों के लिए एक वरदान के समान होगा। आपको अपने समय का सदुपयोग करना चाहिए। इस दौरान आप जो भी काम हाथ में लेंगे उसे पूरा करेंगे। फैसले भी आपके अच्छे और सराहनीय होंगे और बिजनेस करने वालों के लिए भी ये टाइम अच्छा है। हालांकि किसी पर भरोसा करना जल्दबाजी हो सकती है, वो खासकर पार्टनरशिप में अगर आप काम करते हैं तो ध्यान रखें। meen rashi वालों के लिए सूर्य का गोचर उन्नति के द्वार खोलने वाला होगा। आपको पद और प्रतिष्ठा में आपके वृद्धि होगी। अचानक से धन का लाभ होगा या फिर काफ़ी टाइम से फंसा हुआ पैसा आपको वापस मिल सकता है। इससे आपको खुशी होगी और बैंक बैलेंस भी बढ़ेगा। नौकरी पेशा लोगों को, बिजनेस करने वाले जो लोग हैं उनकी आमदनी इस समय बढ़ेगी। तो दोस्तों, ये था सूर्य के राशि परिवर्तन से आपकी राशि पर पड़ने वाले प्रभाव की जानकारी। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। मिलेंगे अगली नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे, हर हर महादेव।